अब अच्वा जाओ इसके graph पे, तो graph के लिए क्या करेंगे, किसका graph ड्रॉप करना है, y is equal to tan inverse tan x का में curve ड्रॉप करना है, ठीक है न, ठीक है, domain इसका क्या होगा, एक बाफ़ेट से लिख लेते हैं, all real number से उस x को हटाना है, such that x is equal to odd multiple of 2n plus 1 into pi by 2, range क्या होगा, इस function का, open minus pi by 2 to pi by 2, यहां तक तो कोई problem नहीं है, clear है, ठीक है, अब period क्या होगा, period pi, और यह हमारा क्या होगा, y is a discontinuous function, यह बात पता चल गई, तो range हमारा minus pi by 2 to pi by 2 है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, कि ऐसे curve देखेंगे, देखो, इसका curve अगेन, ऊपर नीचे, उपर से, pi by 2 से, minus pi by 2 जाये कब, यह हमारा pi by 2, यह हमारा y axis, x axis, यह line हो गया, y is equal to pi by 2, यह line की equation हो गया, y is equal to minus pi by 2, अच्छा, फिर हमें पता है ना, कि tan inverse tan x का जो value होगा, वो x के equal होगा, कब, जब x हमारा tan inverse के principle range में हो, tan inverse का principle range क्या होता है, minus pi by 2 to pi by 2, इसका मतलब, minus pi by 2 to pi by 2, कर वैसा हो जाएगा, मतलब कि x अगर तुमने minus pi by 2 से लेके, pi by 2 के बीच में लिया, ऐसा, तो हमारा यह करवागी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, अब फिर हमें क्या पता है, यह minus pi by 2, यह हो गिया pi, ठीक है, यह हो गिया मालो 3 pi by 2, अब यह बताओ, इसका period क्या है, tan inverse tan x का period pi है, तो यह तुम ऐसे देखो, 0 के बाद कहां से repeat होने लगेगा, pi के बाद repeat होने लगेगा, पाई के बाद value repeat होने लगेगा, देखो, 0 से यह हमारा ऐसा graph बन रहा है यह, तो यह graph ऐसा बन रहा है, तो उसके बाद क्या मतलब है, कि अगर pi period है, तो पाई के बाद graph repeat होने लगेगा, ठीक है, तो फिर तुम ऐसे देखो, पाई के बाद graph क्या होगा, 0 से पाई by 2 ऐसा graph है, तो पाई से पाई by 2 भी ऐसा graph होगा, ठीक है, और यह exactly, यहाँ पर क्या मिल जाएगा, यहाँ पर whole, यहाँ पर whole, क्यों, because pi by 2 तो domain में ही नहीं है, नहीं है function के, ठीक है, अब देख लो, यहाँ पे 0 से pi by 2, और यह देख लो, यहाँ से यहाँ तक interval देख लो, यह पूरे interval pi है न, इस पूरे pi interval में curve तुमें कैसा देख रहा है, एक ऐसे उपर, एक ऐसे नीचे, अब यह 3 pi by 2 से मालो, यह 5 pi by 2 है, अब curve कैसे होगा, बताओ, यहाँ से ऐसे आगया curve, अब उसके बाद कैसे होगा, यह सब पे whole लोगा, pi by 2 के और multiple में तो है नहीं domain, तो अब देख लो तुम, जीरो से pi तक curve कैसा दिख रहा है, एक उपर, एक नीचे, फिर इस interval यह देख लो, यह पूरा pi का interval है, एक उपर, एक नीचे, periodic है न, उसके बाद, 5 pi by 2 plus pi by 2 क्या होता है, 3 pi, 3 pi plus pi by 2, क्या होगा, 7 pi by 2, ठीक है, अब समझ में आगे होगा, क्या करने जा रहे है, गर्व कैसे बनेगा, यहाँ पे भी यह, यह हो गया हमारा, minus pi, minus 3 pi by 2, यह हमारा curve हो गया, ठीक है, यह आगे बाद समझ में, यह curve हो गया, यह whole इसलिए है, कि यह pi by 2, 3 pi by 2, तो domain में नहीं है, 5 pi by 2, 7 pi by 2, तो यह किसका curve हो गया, यह curve हो गया, 10 inverse 10x का, ठीक है, अगर बोला जाए कि यह bounded है, तो बिल्कुल bounded है, domain क्या, already लिख रखा है, range क्या, वो भी पता है, period क्या, वो भी पता है, discontinuous है, तो बिल्कुल discontinuous है, अब इसका यह क्या है, equation क्या है, तो equation तो बहुत आसान है, सारे का slope क्या है, 1, इसका भी slope 1 है, सबका तो slope 1, 1 है, इस सबका slope 1 है, इस line के अगर तुम है equation लिखनी है, तो slope तो 1 है, इसका line का equation क्या हो जाएगा, y is equal to x, इस line का equation क्या होगा, बताओ, y, y1 तो 0 है, slope 1 है, तो क्या होगा, x minus x1, तो x minus pi, x1 की जगा है, इसका equation क्या होगा, y is equal to x minus किस 5 से पास कर रहा है 5 pi by 2 5 pi by 2 इसका क्या होगा y is equal to x minus 7 pi by 2 इसका क्या होगा ये किस से पास कर रहा है minus pi से slope तो 1 है तो y1 तो 0 है तो slope 1 तो क्या होगा x plus pi ठीक है ये बात आगई होगे समझ में तो ये हमारे पास curve किसका होगे है 10 inverse 10 x का तो ये जो curve बताया जा रहा है ये काफी important है तो इन सारे curve को रट जाना है एक तो समझने वाली बात होगे कि समझ में कैसे आ रहा है और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो curve को रट जाओ लेकि इतना logic इसके पीछे है न वो exam में आगा नहीं exam में तो इस पे base question आएगा हमें क्या करना है इससे solve करना है तो यह होगी हमारा ठीक है अब आज आओ बच्चो next curve इचा मैंने यहाँ भी draw कर रखा है देखो 10 inverse 10 x का curve draw कर रखा है और एक बार यहाँ पे थोड़े बड़े size में यहाँ पे भी दुबारा मैंने draw कर दिया है ठीक है अब आज आओ cot inverse cortex same logic है कहीं कोई change नहीं है अच्छा cortex cot inverse cortex अब यहाँ पे देखेंगे कि cortex जो होगा इस function का domain क्या होगा सबसे पहले बात तो domain के लिए अच्छा ये भी बात है कि ये ठीक है cot inverse cortex में domain क्या होगा जहाँ पे sine x 0 हो जाए because cortex क्या होता है cos x upon sine x तो जहाँ पे sine x 0 हो जाए तो वो क्या होगा उसको हटाना होगा all real number से तो sine x कहां 0 होता है n pi पे तो all real number से हमने क्या किया n pi को हटा दिया तो यह क्या होगा इस function का domain आ गया अब range क्या होगा, जो cot inverse का principle range होगा, cot inverse का principle range क्या होता है, 0 to pi, cot और cos एक जैसा होता है, cos में क्या होता है, 0 और pi included होता है, cot में 0 और pi excluded होता है, ठीक है, तो range भी पता चल गिए, अब दूसरी बात आते हैं कि क्या ये periodic है, तो बिल्कुल periodic है, because cot pi का पी, ये cortex का period क्या है, pi discontinuous है, तो बिल्कुल discontinuous है, because cortex function discontinuous होता है, n pi पे, तो continuous cot inverse तो continuous है, but cortex discontinuous है, तो ये discontinuous function हो जाएगा, अब इसका curve कैसे draw करेंगे, तो curve के लिए तुम, यह यहीं देख लो, यहाँ पे क्या दे रखा है, कि अगर मैं, cot inverse cortex x के equal होगा, कब, जब x हमारा cot inverse के principle range में होगा, principle range क्या है, 0 to pi, तो 0 से pi के बीच में देखो, यह line क्या होगा, y is equal to x होगा, यहाँ हमें 0 हटाना पड़ा, और यह pi को हटाना पड़ा, pi के corresponding क्या होगा, value क्या होगा, इसकी, define नहीं होगी, because हमने domain से pi हटा रखा है, तो pi के corresponding value को हमने यहाँ एक hole बना के हटाना क्या है, यह तो interval मिल गया नहीं, 0 से pi तक, तो pi से 2pi के देखो, same करवा गया, 2pi से 3pi के exactly same, 3pi से 4pi, फिर minus pi से 0, यह भी interval तो pi का interval है, तो जैसा graph बना, 0 से πई वैसा ही बनेगा minus πई to 0 ये भी interval तो πई का interval है तो जैसा ग्राब बना minus πई से 0 वैसा ही ग्राब बनेगा minus 2 πई से 0 अब यहाँ पर क्या हो गया कि ये सारा जो point है ये हट जाएगा ये point हटा नहीं है अच्छा ये भी point 2 πई है ना अच्छा ये भी point हटा गया ये भी domain में नहीं है जहाँ होल है और ये भी domain में नहीं है because cot inverse cortex का value कभी भी πई नहीं हो सकता है because इसका जो range है ना cot inverse का वो तो range 0 to πई या पई तो एक्स्टूडेड है तो ये graph आगिए अब सर्स जितने भी lines दे रखें इन सारे lines का equation क्या है slope क्या है इसका 1 है तो ये तो समझ में आ रहा है ये line y is equal to x हो गया x minus pi ये तो अलड़ी पताया जा चुका है कि कैसे निकालेंगे हम इसका line की equation कैसे निकालेंगे इसका अगर पूछा जाए कि तुम्हे root क्या है तो root इसका तुम देख लो अच्छा root सोचो क्या है इसका अगर root पूछा जाए तो root बहुत सारे बच्चे क्या बोलेंगे n pi बट इसका root n pi नहीं है इसका root ही नहीं है because जो cot inverse cortex function है cot inverse cortex जो function है वो x-axis इसको कटी नहीं कर रहा है यह cut थोड़े नहीं कर रहा है यहाँ पे तो whole है न तो इसका root नहीं है इसका मतलब अगर मैं तुम्हें बोल दूँ कि cot inverse cot inverse cortex अगर मैं 0 के equal दे दूँ और बोलूँ कि then find value of x then find the value of x मलूँ यह अगर मैंने question दे दिया तो x का value क्या हो जाएगा null set ऐसा कोई x नहीं है जिस पर cot inverse cortex क्या हो जाए 0 हो जाए अब दो कर बोल बज़िया y is equal to sec inverse sec x और y is equal to cosec inverse cos x तो फिर वही बात sec inverse sec x का domain क्या होगा जो sec x का domain होगा sec x का domain क्या होता है all real number से उस x को अटा दो जहां पे cos 0 हो रहा है तो cos कहाँ 0 होता है pi by 2 के और multiple पे तो all real number से हमने pi by 2 के और multiple को हटा दिया तो यह क्या हो गया sec inverse sec x का domain हो गया ठीक है अब range की बात करेंगे तो range क्या होगा जो sec inverse का principal range होगा sec inverse का principal range क्या होता है याद करो जो cos type का होता है principal range बट उसमें से pi by 2 हट जाता है तो यह हो गया principal range ठीक है उसके बाद period क्या होगा तो period जो sec x का period है sec x का period क्या होता है जो cos x का period है cos x का period क्या होता है 2 pi क्या यह function continuous है या discontinuous है तो यह function बिल्कुल discontinuous है because sec x function discontinuous होता है sec x function जो होता है न pi by 2 के odd multiple पे discontinuous होता है तो on the whole यह discontinuous function है यहां तक बात clear हो गया domain पता चलिया इस function का range पता चलिया इस function का period पता चलिया इस function का यह भी पता चलिया function discontinuous है ठीक है अब क्या होगा y is equal to यह sec inverse sec x x की equal कब होगा जब x हमारा sec inverse के principal range में हो अच्छा range मैंने क्या लिखा है range कुछ गर्बल लिख दिया है यह range गर्बल लिख दिया है sorry यह बच्चों इसको सही कर ले यह नहीं है कुछ भी r minus नहीं है range range हमारा क्या है 0 to pi minus pi by 2 तो अगर मैं बोलू कि sec inverse sec x का value x के equal कब होगा जब x हमारा second verse के principal range में हो तो second verse का principal range क्या होता है 0 to pi excluding pi by 2 ठीक है तो यहां से हमने क्या क्या है 0 to pi pi by 2 तो range में आनी सकता है इसका मतलब कि pi by 2 y is equal to pi by 2 पे हमें क्या मिल जाएगा whole मिल जाएगा pi by 2 तो आनी सकता है उसके बाद क्या होगा y is equal to x तो यह हमारा बन गया ठीक है तो यहां से यहां तक तो pi यह interval हो गया pi और यह interval हो गया 2 pi ठीक है यह हो गया 2 pi अब 2 pi के बाद का curve कैसा होगा जैसा हमारा curve किसका हुआ है 0 से 2 pi 0 से pi तक जैसा curve हुआ वैसे 2 pi से 3 pi होगा ऐसे curve आ जाएगा इसको हमने join कर देना है यहां से यहां तक join कर देना है तो अब यह मत बोलना कि join करने पर function continuous हो गया function अभी भी discontinuous है यह whole आने का मतलब function discontinuous हो गया ठीक है तो बस वही sec inverse sec x function का जो curve होगा वो किस type का होगा बिल्कुल cause function है उस type का curve होगा बट तुम्हें ध्यान में क्या रखना है कि जो line y is equal to pi by 2 line के corresponding जहां भी curve को cut करेगा वहाँ पे whole कर देना है यह भी हमारा point जो है graph पर नहीं आ सकता इसके corresponding y का value क्या pi by 2 और pi by 2 range भी नहीं है तो यह सारे whole आज रहेंगा और बिल्कुल cause type का curve होगा यहां तक तो कोई problem नहीं होनी चाहिए अब अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि इस function का domain क्या है तो domain तो पता ही है range भी पता है period भी पता है discontinuity भी पता है अब यह सब जो हमारे पास क्या बोलते हैं इन सब lines का equation तो आरा हम से लिख सकते हो slope क्या इसका 1 minus 1 1 minus 1 और line की equation कैसे लिखेंगे y minus y1 is equal to slope times x minus x1 इसको use करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगी different line की equation ठीक है और तो कुछ बचा नहीं bonded है तो क्या बिल्कुल bounded है अगर मैं तुम्हें इसका बोलूँ कि roots क्या होगा इसका roots क्या होगा तो roots बताओ root जो होगा वो होगा 2n pi and belongs to z यही root होगा देख लो यह function कहां cut कर रहा है even multiple of pi पर x-axis को cut कर रहा है तो root क्या हो जाएगा 2n pi तो यह हमारा किसका कर्व होगा sic inverse sic x का कोई दिक्कत नहीं है अब आज़ो बच्चों y is equal to causec inverse causec x इसका कर्व देखते है तो इसके कर्व के लिए फिर वही कहानी same story है कि domain क्या होगा जो causec का x का domain होगा causec x का domain क्या होता है all real number से उस x को हटा दो जिस x पर sin x 0 हो जाए because causec x किसके equal होता है 1 upon sin x के equal होता है तो sin x का 0 हो 10 pi पे तो all real number से हमने n pi हटा दिया तो वो क्या होगा causec inverse x function का क्या मिल गया domain मिल गया range क्या होगा जो causec inverse causec inverse का जो principal range होगा अब causec inverse का principal range किसके type का मिलता है sin किसके मिलता है sec inverse का principal range का होगा cause से cause का क्या होता है 0 to pi, pi by 2 नहीं होता उसमें ये minus pi by 2 नहीं होता है sec में क्या होगा, minus pi by 2 भी आ जाएगा और cosec का किसे मिलेगा sine inverse से sine inverse का होता है न, minus pi by 2 to pi by 2, but cosec inverse में क्या होगा, minus pi by 2 से pi by 2 के बीच में से हमें 0 को भी हटा देना है period की बात करेंगे, तो बिल्कुल periodic function है तो cosec का period क्या है, जो sine का period है sine का period क्या है, 2 pi अगर मैं बोलू continuous है या discontinuous है तो ये बिल्कुल discontinuous function है because जो cosec x function है ये खुद एक discontinuous function है cosec x हमारा function discontinuous है, cosec x function होता है ऐसे करके उपर u बनता है नीचे u बनता है तो discontinuous होता है न, एक उपर u एक नीचे u, cosec x और sic x का function discontinuous होता है cosec x कहां discontinuous होता है cosec x n pi पर discontinuous होता है जिस point पर sine x 0 होता है उस point पर cosec x function discontinuous होता है और sic x function कहां discontinuous होता है, जिस point पर cos function 0 होता है तो ये भी बात आगे समझ में अब आजाते है वही बात कि अगर मैं बोलूं कि causec inverse cosine x x के equal कब होगा तो causec inverse address x के equal तभी होगा जब x हमारा causec inverse function के principal range में हो principal range क्या होता है minus pi by 2 To pi by 2 excluding 0 to minus pi by 2 से pi by 2 के भीज में line y is equal to x अगया but zero चोड़ना होगा बिकॉस जीरो रेंज में नहीं आ सकता है, यह छोड़ना होगा, तू पाई है इसका, फिर यहां तुम देख लो, उसके बाद क्या होगा, इसका जो कर्व होता है न, कॉस एक इंवर्स का, बिल्कुल साइन टाइप का होता है, जैसे साइन में, सिक में क्या था, सिक का कर्व मैंने क्या बोला, कॉस टाइप का होता है, बट हमें क्या करना है, ठीक है, और कॉस एक इंवर्स का साइन टाइप का होता है, बट हमें क्या करना है, मतलब पाई के मल्टिपल्स को अटा देना है, रेंज से, pi के integral multiples को ऐसी ही तो होता है sin inverse का भी minus pi by 2 यह minus pi by 2 है minus pi by 2 से pi by 2 तो यह हमारा आगया करव अब यहां पर 0 से pi by 2 तो 2 pi के आगया ऐसा ही करव होगा जो 0 से pi by 2 होगा ऐसा करव होगा इसको हमने join किया straight से फिर इसको ऐसे join कर दिया यह करवा गया किसका अगर मैं बोलूं कि इस function का root क्या है, तो फिर सोचो root क्या है एक मिनट के लिए, बहुत बच्चे root बोलेंगे n pi, क्यों n pi, क्योंकि n pi पे क्या कर रहा है, यह जुलाइ यह है, क्या बोलते है, कॉसेक inverse, कॉसेक x जो है, n pi पे क्या कर रहा है, x-axis को कट कर रहा है, बट ऐसी कोई बात तो है नहीं, x-axis को यह किसी point पे नहीं कट कर रहा है, तो अगर इसका root अगर मैं बोला जाओं, कि ऐसे मैं बोलूं कि कॉसेक inverse, कॉसेक inverse, अगर कॉसेक x लिखा है, अगर इसको 0 के equal किया, या मैंने question ही ऐसे पूछ लिया, कि ऐसे लिख लिया, एक चलो question मैंने बोल दिया, if कॉसेक inverse, कॉसेक x is equals to 0, then find the value of x का, तो इसका एक लाइन में answer होगा, क्या answer होगा, कॉसेक inverse, x is equal to 5, क्या होगा, नल सिट, दूसरी बात क्या है हमारे पास, अब फिर वही line की equation लिखनी है, तो line की equation के लिए क्या होगा, इसका slope क्या होगा, इसका slope, m is equal to 1, इसका slope क्या होगा, m is equal to minus 1, अगेन इसका slope क्या होगा, m is equal to 1, m is equal to minus 1, फिर यहां पे, m is equal to 1 था, तो ये क्या हो जाएगा, m is equal to minus 1, m is equal to 1, अब slope निकालने के लिए, तो खुदी line y is equal to x, इसका slope minus 1 है, उसके बाद ये किस प्वाइट से पास कर रहा है, πाई कॉमा जीरो से तो उसका ये एक्विजन आ जाएगा तो ये था हमारा कॉसेक इन वर्स, कॉसेक इन वर्स, कॉसेक एक्स का कर्व और अभी तक मैंने जितने भी curves बता हैं यह याद कर रखो कि यह काफ़ important है मतलब बहुत important है तो आपको क्या करना है कि एक तो इसकी अच्छा मैंने एक explanation दे दिया कि यह curves कैसे generate होड़े मतलब कैसे बन रहे है दूसरी बात क्या है कि इस curve को रट जाना है साइन इनवर्स और कॉसेक इनवर्स का कर्व बिल्कुल एक जैसा है कॉसेक इनवर्स और सेक इनवर्स का कर्व वह भी एक जैसा है और टैन इनवर्स और कॉट इनवर्स का कर्व एक जैसा है जैसे साइन इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है साइन इंवर्स का प्रिंसेपल रेंज होता है माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू साइन इंवर्स का प्रिंसेपल रेंज तो कॉसेक इंवर्स का प्रिंसेपल रेंज क्या होता है कॉसेक इंवर्स का प्रिंसेपल रेंज होता है Cos का principle range क्या हमारा cos का principle range है 0 to pi और sic का principle range या है sic का principle range है 0 to pi बस उसमें से क्या अता देना है pi by 2 फिर 10 और cot का एक जैसे है तिके लोके